हेलो दस्तों बाइशल सिग्नल सौट्ट्वेयर में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं आज हम एनालिसिस करेगे कोमोडिटी का फिर से एनालिसिस करेगे तारिकियाहitic marine 2021 और हम तदात तर चार दिनों से कोमोडिटी मार्केट का एनालिसिस करते रहते हैं और comparison करते रहते हैं कि फिछले दिन क्या हुआ था क्या signal दिया था और आज क्या difference आया है तो कल मैंने यहां something बताया था कोपर के अंदर कि buy signal चल रहा है और बहुल करवा रहा है कि buy signal के अंदर काफी लंबा उपर गया है 56 का high लगा दिया करीबम कल 10 point उपर गया आज market open होते ही market उपर चड़ गया तो उसके पहले भी मैंने कल भी बताया था कि buy signal के पहले double side arrow है मतलब कि आपको double quantity के अंदर काम करना चाहिए क्योंकि buy के पहले double side upper side arrow बना हुआ है आप देख सकते हैं buy के पहले double side blue triangle upper की side बना हुआ है मतलब कि double confirmation signal है तो आपको double quantity के अंदर काम करना चाहिए मैंने कल भी बताया था और परसो भी बताया था आपका उसका वीडियो चेक कर लिजे यहां मैंने बताया था कि position बोल रहा है कि software बोल रहा है कि hold करने के hold करने hold करवाया hold करवाया hold करवाया पर यह side way market के हिसाब से sell signal generate हो चुका है और आपको इसके अंदर काम नहीं करना है क्योंकि यह signal गलत है क्योंकि sell के पहले downside arrow होना compulsory है और seat number 2 से verify करते हैं तो seat number 2 ने भी इसको verify नहीं दिया आप देख सकते हैं यह trade line से market उपर की तरफ है तो आपको exit करने की जरूरत नहीं है यहां तुरन बोल दिया था hold करेगा आज market directly उपर जा चुका है और 56 अभी चल रहा है अभी तक buy में है कल मैंने आपको परसो भी बोला था गोल्ड के अंदर buy signal चल रहा है आप देख सकते हमारा पिसला वीडियो दो दिन के पहले कल भी मेंने बताया था कि गोल्ड के अंदर double confirmation के साथ यह upside arrow आया है मतलब कि double quantity इम के अंदर काम करना चाहिए आपको और यहां आपको बोला था hold कर देखला थे और सीट नम्बर टू में भी आपको बताया था कि यह इसको क्रॉस नहीं किया है मतलब कि 주고 continue इस सेल को अवोईड करना है यहां से भी गलत दिखाया, दूसरी सीट से भी गलत दिखाया यहां बोला ओर उपर जाएगा, ओर ऊपर जायगा, ओर उपर जाएगा आपको अगर यहां नीकल दिया है, तो वो पोजिशन यहां भीचे लेना है, अगर नहीं नीकल आए, तो continue ही signal आपको रखना है आप हOY 25,24 रुपीज चल रहा है लाइव मार्केट के अंदर क्रूड के अंदर ने दिखा देता हो पर बहुत के अंदर भी मैंने लास्ट चार दिन से बोल रहा हो कि मार्केट सेल में है कंफॉर्म सेल में बना हुआ है आप सेल में बने रहा है और आज उसने एक exit का point दिया है पर buy signal आया है तो buy signal करने से पहले आपको seat number 2 में verify कर लेना है तो seat number 2 ने इसको verify नहीं किया है ध्यान रखिएगा आपके software कोई भी software यूज करते है तो उसमें buy signal चाहिए आ गया होगा तो उसमें trade करना नहीं है क्योंकि buy signal यहां से सही है पर seat number 2 में सही नहीं दे रहा है तो next confirmation का wait करिए जब तक को confirmation नहीं देता है तब तक आपको कोई trade नहीं करना है क्योंकि seat number 2 ने इसने verify नहीं दिया है कल sell देने के बाद भी 100 point नीचे जा चुका था कल मैंने बोला था software बोल रहा है कि hold करवा रहा है उसके बाद भी 100 point जा चुका है उसके पहले भी मैंने बोला था करीब हमारा दोस्त buy sell signal चल रहा है यहां से चल रहा है यहां से चल रहा है मैंने वीडियो upload किया था पिछले दिनों के अंदर आप देख लीजिएगा और तदातर sell में ही है क्योंकि यह जो buy है वो भी गलत है और करना है तो सिफ exit करिए फिर से यहां से उसने sell में बेठा दिया ISL तो वेसे भी गलत था continue sell में था आज सिफ उसने exit करवाया है तो सिफ exit करना है सिफ नंबर टू ने उसने verify नहीं लिया है जब देगा तब आपको trade करना चाहिए silver के अंदर भी मैंने पिछले चार दिनों से बोल रहा हूँ कि buy signal है software बार बार यहीं बोल रहा है कि hold करिये hold करिये hold करिये करिबं 3000 पॉइंट उपर जा चुका है software ने अल्रेडी जब से बाई दिया है वहां से 3000 पॉइंट जा चुका है क्यों कि कब से buy signal चल रहा है मैं दिखा देता हूँ यहां से मैंने जब buy signal आया तब भी बोला था कि double confirmation के साथ buy signal आया है और यह जो sell है वो गलत है आपको बार बार यही बोल रहा है कि और उपर जाएगा और उपर जाएगा और उपर जाएगा और सीट नंबर टू में देखते हैं तो सीट नंबर टू में भी आप देख सकते हैं मैंने फिछले वीडियो में भी बोल रहा था कि यह ट्रेड लाइन को क्रॉस नहीं कर पा रहा है आप उसको continue hold रखिए देखिए बार बार यह मैंने बोला है वीडियो के अंदर कि आप hold करिए hold करिए software यहीं बोल रहा है कि hold करने के लिए और यहां भी software बार बार यहीं बोल रहा है और उपर जाएगा और उपर जाएगा और उपर जाएगा और उपर जाएगा और यह कोई भी सेल सही नहीं है सीट नंबर टू से भी उसने डाउन नहीं किया और यहां भी उसन निकल के अंदर सिफ एक्जिट हो चुका है तो आप सिफ एक्जिट कर सकते कल मैंने यहां सम्तिंग बोला था बाई सिगनल चल रहा है और काफी उसके अंदर भी उपर गया था करीब हम 30 पॉइंट उपर जा चुका था कल भी कल की मार्केट में विडियो अपलोड करने के बा हो चुका है मतलब कि यहां पोजिशन आपकी एक्जिट हो गई अब नेक्स सिगनल का वेट करना है जब तक नेक्स सिगनल नहीं आता है तब तक आप कोई भी पोजिशन मतले है नेचरल गेस के अंदर भी कल का जो सेल मैंने दिखाए ता शाहिद आपको तो वह एक्जिट ह अब भी चुका है कोई भी ट्रेड करने की जरूरात नहीं है जीनके अंदर आपको यह सेल सिगनल था अब कोई सिगनल नहीं है जीनके अंदर भी आपको कोईर्ट करने की ज़रूरात नहीं है तो यह रहा ऑल्ल पपोरमस answer job The coach बहुत अच्छा रहा अगर कोई नए सिगनल आएगा तो हम उसका विडियो बना कर अपलोड कर देगे और आप इसको 20 मिनिट में करते हैं तो कोई गलत सिगनल अंदर की तरफ नहीं है सेफ आपको बोल रहा है अभी तक ओल डिकर सकते हैं कुछ भी जानकरी के लिए अगर आपको लाइव देखना है तो हम अमें कमेंट कर सकते हैं one या two hour software को live कर देगे आप देख सकतेगे उसके अंदर कोई भी signal आया तो आप watch करेगे उसके उपर काम नहीं करेगे क्योंकि कभी भी software exit भी करवा सकता है उसके अंदर buy भी करवा सकता है तो thank you for watching दोस्तो जैहिन